हीरो इन को जब विलेंच छेलना हो तो उसकी आंखे नोच ली जाए उसकी जबान काट ली जाए कान के टुकले टुकले कर उन्हें गिद्धों को खिलाना होगा खिलाना होगा समझ गए मैं फाइट मास्टर गजराज हूँ मैंने सिल्वा जुबली पिक्चर मनाई है यह सब मुझे मत बता पहली पिक्चर है ना केमरे को बीचे जा बॉइस कमान यह क्या सारे नए फाइटर्स है हां कौन है यह नहीं लड़ता ओफो यह पिक्चर के हीरों है यह आपकी पहली पिक कि सारे नए लड़के हैं साब करेड़े चेंपियां से देखिया मैं आपको दिखाता हूँ हाँ होके साथ यह पेहले एक्षिन रेक्षण दो रिएक्ष्ण दो बऊएस तुम महीं जानते चलो यहां यहां आओ इतना काते हो देखिव मैं दिखाता हूँ सर मुझे मारीये स करके दिखाना होगा मुवार मॉसूर के दाली यहाँ हो सर आप मरिये इस तर एक्षिन यहाँ बेउटिफुल सर मैं क्या कह रहो और तुम कर कह रहे हो कमरे कट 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 आप में अरे अरे आरे कितनी पिच्चारों में आप आप इंग चाली और यहनुक मुझे मार ले अर्श यहाँ और रज़ा देगे जाओ अर्श और कैसे बदमाश है मस्टर को सची सची मार दिया मास्टर आपने तो बड़े-बड़े हीरो को सिनेमा में फाइट सिखाई होगी इनके लिए तो रियल मास्टर की ज़रूरत है अब आले है फिशेड हो मेरी बिल्ली और मुझे से मिया हूँ अब तुम लोग नहीं बचोगे हुआ है साल योका टपकार्ण है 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 लुप सर जी जैसे जैसे मार रहे हैं बखलो चलो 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 हाई एक्षईटा वे गूँ रड़ को मदIVEड़े जो चलो फंडास्थिप ही आख अजरा गजिए जया कम अजरा गजिए जा काट डल उसे मुझे पंगा लेगा अवे बच्चों हत्यार पकड़ने के लिए हाथ उमें दम चाहिए अवे नामर्द की अलाद बाद ता कहा है अवे भाग ले पिटा कटी गली से अवे अवे इदर उपा मुझे कि जीवन में डरता नहीं सर नीचा कभी करता नहीं कि मंगल इस दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं एक उधार देता है एक लेता है कईयों के पास प्यार उधार है कईयों के पास बदले का उधार है कईयों के पास पैसा उधार है कईयों के पास जाइदाद उधार है ऐसे कई तरह के उधार होते हैं लेकिन मैं का विवी कोई उधार नहीं रखता है, सब सूथ समेच चुका देता हूँ प्यार का उधार चुका दूँगा, जो दुएश मिला वो भी चुका दूँगा, जो दर्द मिला वो भी लाटा दूँगा, घाय लेहरदय भी वापस कर दूँगा खाई हुई चोट अद बहाँ खून भी वापस कर दूँगा, रिव्या बस थोड़े में मिश हो गया वो, उसके चरे पर भी ऐसे ही खून बहना चाहिए, जरूर बहगा, आप उसका कुछ नहीं विगड़ सकते, अब वो पहले का सत्या नहीं है, आपने ही देखा न, वो होती पाउरफुल है, बस खेर मनाये कि जो हालत उनकी की वो आपकी नहीं की, यह आपके पुन्य का फल है, पिता जी, इसे यही छोड़ दीजिए, कुछी दिनों में यह प्रोजेक्ट खातम हो जाएगा, तब तक शांत रहिए, और उन्हें कैसे सही रास्ते पे लाना है, यह मैं जानती हूँ,